हेलो दोस्तों, आज हम Protein powder बनाने वाले हैं और वो भी बहुत आसान तरीके से बनाएँगे, इसे घर पर ही बनाकर रेडी करेंगे। तो ये देखिए, 1चम्मच बस दूध में मिलाना है, डेली आपको पीना है और इससे आपकी हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी। तो उसके लिए हम आधा कप ले लेंगे मूंगफली। तो ये मूंगफली कच्ची है और हमें कच्ची मूंगफली ही लेनी है। अभी गैस को हमने ऑन कर दिया है। आप कढ़ाई या तावा कुछ भी रखें उसमें भूनने के लिए। तो इस तरीके से हमें भूनना है, इसमें तेल घी कुछ भी ऐड हम नहीं करेंगे, ठीक है। इसे इसी तरीके से हमें धीमी आंच पर भूनना है, इस चीज़ का ध्यान रखना और बहुत तेज़ आंच इसकी नहीं करनी है। तो दोस्तों, मूंगफली के फ़ायदे तो आप सबको पता ही हैं, बहुत हेल्दी होती है मूंगफली। और जैसे कि अगर आप बादाम नहीं लेना चाहते, बादाम अफोर्ड भी नहीं कर सकते हो, तो बस उसकी जगह पर मूंगफली आप खा सकते हो और बराबर ही न्यूट्रिशन इसमें मिलता है। जितना बादाम में होता है ना, उतना ही मूंगफली में होता है। तो ये देखिए अच्छे से भुन चुकी है और ये इस तरीके से ना इसका छिलका उतरने लगे, समझ लो कि ये अच्छे से भुन गई है। बस उसके बाद इसे हम कढ़ाई में से निकाल लेंगे और इसको हम प्रॉपर ठंडा होने के लिए रखते हैं। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम मखाने को भून लेते हैं। तो ये देखिए, इससे 1 कप मैंने मखाना ले लिया है और मखाने के फ़ायदे तो आप सबको पता ही है, हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी होती है तो उसको ये पूरा करता है। और मखाना हमें ज़रूर खाना चाहिए, अपने डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो जैसे आप खाली मखाना, जैसे मखाने भी बहुत लोगों को पसंद होते हैं, इस तरीके से रोस्ट करके डब्बे में भर के रख लो और एक मुट्ठी आप डेली खा सकते हो। तो इसको भी हम देखिए कोई घी तेल वगैरह नहीं यूज़ करेंगे, उसके बिना ही हम इसे आज बनाएंगे। तो जो तेल घी चीनी गुड़ इन सब के बिना बनाना चाहते हो तो ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो ये देखिए, ये भी अच्छे से भुन चुका है। तो इसको आप हाथ से इसे प्रेस करोगे ना, टूटने लगेगा, समझ लो कि भुन गया है। बस इसे प्लेट में निकाल कर ना अच्छे से ठंडा होने के लिए रखते हैं। तो जब तक हमारे मखाने ठंडे हो रहे हैं तब तक हम तिल को भून लेते हैं। तो बस हमारी गैस ऑन ही है और इसमें हम डाल देंगे 3 बड़े चम्मच तिल। तो तिल की जो तासीर है थोड़ी गर्म होती है तो तिल हम ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स क्या है कि मूंगफली और मखाने हैं, तो वो आप रखें, बाकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और 2 बड़े चम्मच में तरबूज और खरबूजे के बीज ले लूँगी। तो ये तो गर्मी में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं, अगर मार्केट में नहीं मिलते तो तरबूज और खरबूज तो आ भी रहे हैं मार्केट में, आप फ्रूट्स लाते होंगे तो उनके बीज सुखा कर भी ले सकते हैं। तो बस ये भी अच्छे से भुन गया है, ज़्यादा नहीं इसको भुनना, बस कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए, थोड़ा चटकने लगे, बस इसे हम बंद कर देंगे गैस को। अब इसे भी हम एक प्लेट में निकाल देंगे। तो इस तरीके से हम अलग अलग ठंडा करेंगे ना तो बहुत जल्दी ठंडा हो जाएगा और इसे हम आसानी से फिर ग्राइंड कर सकेंगे। तो इसको भी प्रॉपर हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। फ़ैन ऑन कर देना है, आराम से पाँच मिनट में ठंडा हो जाएगा। तो ये देखिए मूंगफली तो हमारी अच्छे से ठंडी हो गई है और ठंडी होने के बाद ये देखिए बहुत आसानी से इसके छिलके ना निकल रहे हैं। बस इसी तरीके से करना है। और क्या होगा कि तेज़ आंच पे कर दोगे तो अंदर से वो ना सौगी सी रह जाएगी, क्रंची नहीं आएगा। तो क्रंच आना चाहिए, उसी तरीके से हमें इसको भूनना है। तो ये देखिए सारे छिलके मैंने हटा दिए हैं और चलिए अब इसको हम ग्राइंड करेंगे। एक जार ले लेंगे, उसमें हमें मूंगफली को सारा डाल देना है। तो मूंगफली को ना हमें अलग से ग्राइंड करना है क्योंकि इसमें ना गुड फैट बहुत ज़्यादा होता है, ऑयल कंटेंट ये सब बहुत ज़्यादा होता है। तो इसको ज़्यादा ग्राइंड करते हैं तो इसका ऑयल रिलीज़ हो जाता है और ये फिर ड्राई सा पाउडर नहीं बनेगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जब आप इसको ग्राइंड करें ना, थोड़ा रुक रुक के ग्राइंड करना है। तो उससे क्या होगा कि इसका ड्राई सा पाउडर बनकर रेडी होगा। तो आप देख सकते हैं इसे ड्राई सा बहुत ज़्यादा आपको इसे मतलब एक बार में आपको इसे नहीं चलाना है मिक्सी को। तो वो तो हमारा बन चुका है, तब देख लेते हैं मखाने भी हमारे ठंडे हो चुके हैं। ये देखिए मखाने, तिल और खरबूजे के बीज, तरबूजे के बीज सारे अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो बस ठंडे हो जाते तो उसमें क्या क्रंच आता है तो वो अच्छे से ग्राइंड हो जाते हैं। तो इसे भी हम जार में डाल देंगे। तो बस मूंगफली को हमें अलग से करना है और इन सब चीज़ों को, मखानों, इन सबको हमें अलग से ग्राइंड करना है। तो ये देखिए तो बहुत जल्दी से हो जाते हैं। मखाने में बहुत अच्छा क्रंच आता है तो बहुत अच्छे से ये महीन सा इसका पाउडर बन जाता है। तो इस तरीके से पाउडर हमारा बनके रेडी हो गया, आप देख सकते हैं। अब हम एक बाउल ले लेंगे छोटा सा और इस तरीके से बाउल में हम निकाल देंगे। जो भी मिक्सचर हमने बनाया है ना, सारा इसमें डाल देंगे। इसके बाद ये वाला जो मखाना वाला बनाया था, उसको भी इसमें मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए, हमारा मिक्सचर बहुत ही आसानी से बन गया है। अब इसे हम चम्मच से ना अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, मैंने जैसे बताया है कि मूँगफली को हमें बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है, इसलिए हम यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब ऐसा नहीं कि आप इसको मिक्सी में डाल के दोबारा एक बार चला दो, ऐसा नहीं करना, वरना फिर आपका पाउडर ना ड्राई नहीं बनेगा। हमें ड्राई पाउडर रखना है बिल्कुल। तो जैसे जैसे मैंने बताया ना, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो थोड़ा सा मिठास के लिए मैं इसमें डाल दूँगी ये धागे वाली मिश्री। तो जैसे अगर ठंड होती तो हम इसमें गुड़ डाल सकते थे, गर्मी है तो हम गुड़ नहीं डालेंगे। तो इस तरीके से ना इसकी तारसी ठंडी होती है मिश्री की, तो आप इसे डाल सकते हैं। धागे वाली मिश्री बहुत आसानी से मिल जाती है ग्रोसरी पे। तो दो चम्मच ही मैं डालूँगी। तो जैसे कि जो शुगर पेशेंट है ना, तो वो इसे पूरी तरह से अवॉइड कर सकते हैं। वैसे भी सारे ड्राई फ्रूट्स में तो अपनी मिठास होती है, तो आप चीनी नहीं डालोगे तो भी चलेगा। तो ये देखिए पाउडर बन गया है। तो जो थोड़ा मीठा पसंद करते हैं ना दूध में, तो वो इस तरीके से ऐड कर सकते हैं, वरना बिना इसके भी आप बना सकते हैं बिना चीनी के।
तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इसका ध्यान रखना, हमें दोबारा इसको ग्राइंड नहीं करना है जार में डाल के, ठीक है? अच्छे से चम्मच से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए बिल्कुल हेल्दी सा हमारा Protein powder बनकर रेडी है। तो बस दोस्तों इस तरीके से आप घर पर बनाइए और बाहर से लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। देखिए कितने आसान तरीके से कम सामान में बन गया ना। और ये देखिए इस तरीके से हम कोई भी जार ले लेंगे, छोटा सा जार ले लेना है। कांच के जार में क्या होता है कि ना हम जो भी डालते हैं मिक्सचर वो काफ़ी लंबे टाइम तक आ, मतलब सही रहता है, ख़राब नहीं होता है। तो इस तरीके से कांच के जार में ही आप स्टोर करा करें। तो इसको हम बाहर भी स्टोर कर सकते हैं और लंबे टाइम तक आप इसे मतलब बनाकर खा सकते हैं। अपना इसमें इस तरीके से ना पाउडर फॉर्म में भी लोग जैसे चम्मच से खा लेते हैं, जो दूध में मिक्स करके नहीं पसंद करते, जैसे भी आप मतलब आपको लेना है किसी तरीके से एक चम्मच आप एक हफ्ता मतलब इसे खाकर उसमें मिक्स खाकर देखिए या दूध में मिलाकर पी के देखिए, आपको रिज़ल्ट खुद दिखेगा। और जैसे कि बहुत सारे तो होता है कि बॉडी पेन होने लगता है और लेडीज़ जैसे बहुत घर का काम करती है, ऑफिस का भी करती है, तो बहुत हेक्टिक लाइफ हो जाती है। तो इस तरीके से आप देखिए घर पे बनाइए और इसे बस बहुत गरम गरम दूध लेना है और उसमें हमें एक चम्मच इसमें मिक्स कर देंगे हम, ठीक है। छोटे बच्चे हैं तो उनको थोड़ा दे दें और बड़े बच बड़े बच्चे हैं या बड़े पेरेंट्स हैं तो इस तरीके से लेडीज़ और जेंट्स के लिए आप इस तरीके से एक चम्मच डाल सकते हैं। तो इस तरीके से मिलाकर पीजिए, बहुत ही हेल्दी होता है। और जो शुगर पेशेंट है तो वो चीनी जो हमने डाला था ना मिश्री, वो टोटली स्किप कर दें, आप उसकी जगह पर खजूर डालकर बना सकते हैं। तो ये ऑप्शन है उनका। तो ऊपर से थोड़ा सा डाल देंगे, क्रंच सा आएगा तो बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए हेल्दी सा हमारा ड्रिंक रेडी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही आसान तरीके से बन गया। हमने इसमें कोई काजू बादाम घी तेल कुछ भी यूज़ नहीं करा है, तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो एक एक और मैंने Protein powder की वीडियो डाली है, तो आप उसे भी जाकर देख सकते हैं। वो भी मैंने बहुत ही आसान तरीके से बताया हुआ है। जो भी आपको मतलब ऐसे कहीं जो भी आपको सामान मिल जाए ना, आप वही बनाए, मतलब थोड़ी बहुत चीज़ें स्किप कर भी सकते हैं। जो मेन इंग्रेडिएंट्स है आप उसको ज़रूर रखें, ठीक है। इसमें जैसे कि मूँगफली और मखाने थे तो उसको रखें, बाकी चीज़ों को थोड़ा कम कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर दें। बाय बाय दोस्तों।